तो हाईलो प्यारे बचो कैसे हैं आप सभी उम्मीद करते हैं आप मस्त होंगे जवरजस्त होंगे एक चीज मैंने देखी है कि बच्चा 9-10 से ही अब बहुत ज़्यादा जागरुक होने लगा है उसके अंदर वो क्यूरेसिटी आने लगी है कि आप उसे आगे क्या करना है ल और उसमें सबसे ज्यादा जो मैज़रिटी है वो बच्चे जा रहे हैं मेडिकल फील्ड की तरफ इंजनिंग फील्ड की तरफ और इंजनिंग फील्ड और मेडिकल फील्ड में अगर आपको जाना है तो J.E.E. औरु नीट ये सबसे ऐसे दो रास्ते हैं कि इनके बगर कुछ ऐसे basic questions लेके आये हैं उनके साथ सरने कम से कम NEET में अब तक चार से पांच बच्चों का selection कराया है अपने ही दम पर और उसका सारा सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको वो questions के लिए सामने रखने वाला हूं जैसे बहुत सारे बच्चे करना चाहते हैं वो NET में जाने जाने वो JEEEE में जाना चाहते हैं वो हरे में जाना चाहते हैं लेकिन होता है कि हम सुरुवाइग करा हैं हम चीजों को हांसे स्टार्ड करता हैं जिसे कि हम अच्छे Level टूव ऐसी क्या क्या चीज़ें करें से अद्रिक्ट मतलब इसमें अगर साइट से कुछ चीज़ों को करना चाहे कि वह अगर नीट के और गे निशींकों अच्छी तरीके से पकड़ पाय जब हो कि वहाए विल्ड बώρα तो तो NCRT पर जितने ही जबर्दस तरीके से पकड़ होगी, वो उतना ही success होने के chances बढ़ जाती है, चाहे नीड का pattern हो, चाहे जेडवली का, 2020 से लेके अब तक जितने भी pattern आए हैं, जितने भी questions आए हैं, उनको analysis करने के भिहाब पर ये चीज बताई जा सकती है, कि उनको NCRT पर पकड़ टकना बहुत जरूरी है, चाहे chemistry हो, चाहे why हो, और either physics के अंदर भी बहुत सारे questions, ये भी उसी level से आए हुए हैं, तो बहुत जादा higher level पढ़ने की कोई जरूवत नहीं है, उसी पर जादा जादा focus किया जाए, इससे best result आ सकता है, क्या बात कई सरने, कि सबसे ज़्यादा आपको focus करना है NCRT books के उपर, क्योंकि आप लोग क्या करते हो, कि ज़्यादा से ज़्यादा high level की, जो Maggie Maggie books हैं, उनको खरीद के लेके आते हो, और उनको आप study करते रहते हो, लेकिन बहां से उतने result नहीं मिलते, जितने आपको NCRT books पढ़ कर मिलते हैं, और सरने एक बात और बताई कि कई सारे question ऐसे होते हैं, जो NCRT के जो agitation आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप NCRT books, तो सबसे पहले आपके जो syllabus में अभी पढ़ाई जा रही हैं, आपके syllabus में, आपके academic label पर जो पढ़ाई जा रही हैं, उन पर आपक यहां से ध्यान देंगे, तो definitely आप आगे आने वाले time पर, आप 100% वो चीज़ को अचीब कर पाएंगे, जो आप चाह रहे हैं, और दूसरी बात, जब आप neat level पर आएंगे, और वहां से वो advanced level आपको देखने को मिलेगा, वो वहां से ही आपको समझ में आगा, क्योंकि NCRT जो है, वो गागर में सागर है, जहां से आप उन चीज़ों को समझते हैं, और आगे आप देखने को मिलती हैं, एक चीज़ और सर, कुछ बच्चे क्या होते हैं, जैसे कि बहुत सारी किताबों को पढ़ते रहते, तो उन्हें कौन कौन से ऐसी किताबें हैं, जिनको avoid करना चाहिए पढ़ने के लिए. प्रेक्टेस मेक से मैन फर पेक्ट, अभ्यासी इनसान को निपड बनाता है, तो आप ज्यादा से ज्यादा प्रेक्टेस करिए, पीवाई क्यू जितने भी हैं, उनको लगाईएगा, बहां से आपको बहुत सारे experience मिलेंगे, और ये पता चलेगा कि जो पीवाई क्यू से कि रिपीट हो रहे हैं, और कौन से कॉंसेट से बार-बार रिपीट हो रहे हैं, तो अगर आप IIT जैई में, जैई के तुरू अगर आप IIT में जाना चाहते हैं, तो आपको बहुत अच्छा भीकल्ब होगा, और उसके साथ ही साथ अपहां सर का एक YouTube चैनल है, YouTube चैनल का नाम क नंुट चैनल का आप सब्सक्राइब कर लिजेगा, साती-साथ वैल आइकन के लिए दबाव लिजेगा, यहां पर प्रियोज आपके लिए जो क्लासे हैं बूलेके अभी सर प्रियोज चैनल रही न, अभी प्रियोज चैनल अपके लिए क्लासें मिलेगी इसके बाद golden कि स आपके लिए फिरी होंगी जो basic classes है वो आपको फिरी होंगी लेकिन जो main syllabus है उसका वो आपको paid होगा तो अब तक आप जल्दी से इस YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब कर रो और आपके लिए यहां से basic चीजें जल्दी से जल्दी अच्छी समझने में मदद करेगा यह YouTube चैनल मुझे अमेदा की सर उस पर एक अच्छा सा वीडियो बना देंगे है ना सर तो उस पर आपका सर वीडियो बना देंगे और आपका वो problem सदा सदा के लिए ठतम हो जाएगा और एक अगर आपका problem solve हो गया और बहां से अगर मार लीजेगा कोई questions भी आता है तो एक number से आपका को selection हो सकता है तो अपने सबसे पहले तयारी के basic foundation को clear करने का सबसे पहला मंत्र है कि आप उसकी नीव जो foundation है उसको मजबूत करें और मजबूत अभी होगी जब आपके अंदर जो big concept हैं कमजूर जहां पर हो आप उनको मजबूत कर लो ये सबसे पहला step होता है तो पहला step करनी पड़ती है आपको पता होगा जब आप cycle को चलाते हो तो cycle को start करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तागत देनी पड़ती है और जब cycle चल जाती है फिर उतनी आपको तागत नहीं देनी पड़ती है तो मुझे उमीद है कि आपको इस वीडियो से आपके आगामी ज पहुंसा में है तो बहुं पर ब मुझे बता सकते हैं इस फीसिप्स एक उलग से वीडियो बना दूंगा तो यहांसे आपको बहुत सारी चीज़ां सोल फो जाएगी लास्ट में इक पर चाहूँगा कि अगर आप इस चीज में इंट्रेस्ट लेते हैं तो हम आपका continue एक पूरा सिरीज लेके आ सकते हैं और उस वह सिरीज आपके लिए बहुत beneficial रहेगी गर आपका इंट्रेस्ट आएगा तो हमें आपमें इंट्रेस्ट आएगा और यह इंट्रेस्ट सपलता की उट ले जाएगा हमारे लिए तो चलिए आपके ज्यादा आपका बक्त नागाबाते हुए हम वीडियो कहीं पर खतम करते हैं और आपके इंतिजार करेंगे आपके कमेंट का तो चलिए थेंक यू गन्यबाद